एक भक्त ने भगवान नाराण का तप किया, बहुत जूरदार तप किया, भगवान प्रसन हो गए, लक्षमी जी ने का दर्सन देओ इसको, नाराण प्रगट हो गए, बताओ क्या चाहते हो, बुले प्रभू मैं बस आपके धाम में वास चाहता हूं, मुझे अपने धाम में नित्यवास अपने पार्षद रूप में दीजिये, भगवान ने का ये कोई वर हुआ, अरे वहां रहोगे, खाओगे क्या, बुले प्रभू आपके ही जूटन खालिया करूंगा, जो आपका बचेगा वही पालूंगा, पहनोंगे क्या, बुले प्रभू आपके ही उत्रे हुए वस्त्र पहर लूंगा, और क्या पहरूंगा, अरे रहोगे कहाँ, बुले वहीं कहीं बईकुंट में पढ़ा रहूंगा, कौने में, लक्षमी जी ने कहाँ प्रभू इतना क्यों से सवाल जवाब करते हो, कितना तो सीधा सरल भक्त है, कहता है आपी का बचा पालूं आपी के चरणों में पढ़ा रहूंगा, नारायन कहे भोला नहीं है, सम्मे चतुर यही है, भोला भोला नहीं है, बुले क्यों, बुले कहता है आपका बचा पाऊंगा, तो हम तो छप्पन भोग पाते हैं, तो यह भी छप्पन ही भोग पाएगा, और सोने के बरतनों में तो ये भी सोने के वरतुनों में पाएगा कहता है आपका उत्रा हुआ वस्र पहनूंगा तो हम तो पीतामर पहनते हैं बहुमुल्य ये भी वही पहरेगा और कहता है चरणों में पढ़ा रहूंगा तो हम तो चिनमे वैकुंठ में विरास्ते हैं ये भी वहीं रहेगा अरे लक्षमी भक्त सीधे नहीं होते भक्त सबसे ज़्यादा चतुर होते है चतुर किसको कहते हैं? समझदार को चतुर कहते हैं अभी संसार में चतुर माने हो गया चालाक जो दूसरे का पैसा हडपले वो चतुर नहीं समझदार को चतुर कहते है चतुर तो सबको होना चाहिए भक्तों को चतुर कहा भक्त माल में बोले चतुर किसको कहते हैं बोले हमारे पास काँच था सामने वाले पे हीरा था युक्ती करी काँच दे के हीरा ले लिया ये चतुराई है यह यह चतुराई है हीरा दे के कांच ले लिया यह चतुराई जोड़ो है कांच के मोल में हीरा ने लिया हीरा ग्रहन कर लिया यह चतुराई है तो यह मनुष्य शरीर यह संसार तो कांच के जैसा है इस काच को देके हरी भक्ती रूप हीरा जो लेले वो भक्त है वो चुतुर है कि इस अमुल्ले नर्तन रूपी हीरे को देके काच लेले जगत का वो चुतुर है तो संसारी चालाख है चुतुर नहीं है चुतुर तो भक्त होता है वो इस नाशवान देह को प्रभू की सेवा में लगा करके अविनाशी पद को प्राप्त कर लेता है और संसारी इस अमुल देह को गला करके नाशवान मस्तुमों को पाके अपना नाश कर लेता है तो संसारी चतुर नहीं भग्द चतुर होता है